चलिए अपनी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और आज बात करते हैं moon in third house. चंद्रमा आपकी बर्थ चार्ट के तृतीय भाव में है तो क्या इम्पैक्ट्स आ रहे होंगे या क्या इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। सो तृतीय भाव जो है कुंडली का वो दर्शाता है आपके छोटे भाई बहन, सिबलिंग्स के साथ रिलेशंस या आपके नेबर्स के साथ रिलेशंस या आपके रिलेटिव्स के साथ रिलेशंस कैसे होंगे। आपके आ, आपके पास अगर कोई हैंड स्किल है तो वो उसको दर्शाता है। कोई अगर कोई भी आपके पास इस तरह का टैलेंट है और कम्युनिकेशन, मीडिया आपके एफर्ट्स को, आपकी मेहनत को दर्शाता है, आपकी स्पीच, आपके विचारों को दर्शाता है। सो, जब हम बात कर रहे हैं 3rd house में है तो ये इन सब रिश्तों के साथ में जो आपका बॉन्डिंग है वो अच्छे होता है। लाइक आपके सिबलिंग्स, आपके छोटे भाई बहनों के साथ, आपके रिश्तेदारों के साथ या आपके पड़ोसियों के साथ आपका रिलेशन बहुत अच्छा होता है। और क्योंकि 3rd house में है चंद्रमा और चंद्रमा विचार, थॉट्स, इमोशंस का कारक है और यहाँ पे जब बैठते हैं तो आपके विचार बहुत स्पष्ट होते हैं, बहुत अच्छे से अपने थॉट्स को इंटरप्रेट कर पाते हैं और इसीलिए मीडिया में अगर बात करें तो फेम अच्छा मिलता है। आप अपनी बातों को लिख के, लेखन यानी कि राइटिंग में व्यक्त कर पाते हैं, एक अच्छे गुड राइटर आप साबित होते हैं। और इसी के साथ में कोई ना कोई ऐसा पर्सन आप फाइंड आउट करने में लगे रहते हैं जिनकी, जिनसे आप कुछ सीख सकें, क्योंकि चाहते हैं कि बस सारा जो you know ज्ञान है वो मुझे मिल जाए और मैं उसको अपने थॉट्स के थ्रू रिप्रेजेंट करूँ। सो यस, आप ढूंढते हैं कि कोई हमें मिले जो हमें सिखा पाए, सिखाए। और इसी के साथ में वर्ल्ड एक्सप्लोर करना, बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करने के लिए वो बहुत अच्छा लगता है, you know world घूमना। तो ट्रैवल पे ज़्यादा रहते हैं, ट्रैवलिंग बहुत पसंद होती है और ये, ये बहुत एक अच्छी बात है क्योंकि ऑब्वियसली जितना ज्ञान हो सके वो बटोरना, ग्रैब करना एक अच्छी आदत है और उसके साथ में उसको स्प्रेड करना, शेयर करना, ये उससे भी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि जब आप कुछ गेन करते हैं, कोई नॉलेज गेन करते हैं और उसको जब आप स्प्रेड करते हैं तो वो कम नहीं होती, बढ़ती है। So right, so third house में जब चंद्रमा होता है सो ये पॉजिटिव इफेक्ट्स आपको देखने को मिलती हैं। यदि ये सब नहीं है, स्पीच अच्छा नहीं है या विचार अच्छे नहीं है या विचार व्यक्त नहीं कर पा रहे या फिर सिबलिंग्स के साथ अच्छे रिलेशंस नहीं है या आपके पड़ोसी और रिश्तेदारों के साथ नहीं है, तो इसका मतलब है कि चंद्रमा के इफ़ेक्ट्स नहीं मिल रहे, नेगेटिव इफ़ेक्ट्स हैं, नेगेटिव थॉट्स हैं।
Start working on the remedies. जो चंद्रमा की रेमेडीज़ हैं उन पे वर्क करना शुरू कीजिए। पानी वेस्ट नहीं करना है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, फुल moon नाइट मेडिटेशन करना है और इसी के साथ में अपनी माँ का बहुत ध्यान रखें, क्योंकि माँ का जो कारक है वो चंद्रमा है। और अपने पास, अपने मन में जितना हो सके पॉजिटिविटी और पॉजिटिव थॉट्स को आने की you know welcome करें, नेगेटिव थॉट्स को एलिमिनेट करें।